हेलो दोस्तों, welcome to Aman fact and story. जब से धरा 370 को बताया गया है तब से सभी भारतीय बहुत खुश हैं, लेकिन कुछ लोग इसको लेकर बहुत दुखी भी हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा धरा 370 के प्रभाव के बारे में। Jammu Kashmir के लोगों के पास दो नागरिकता होती है, एक Jammu Kashmir की और दूसरा भारत की। Jammu Kashmir का अपना अलग राष्ट्रीय झंडा है। Jammu Kashmir की विधानसभा का कार्यालय छः वर्ष का होता है, जबकि भारत की विधानसभा का कार्यालय पाँच वर्ष का होता है। Jammu Kashmir में भारतीय सुप्रीम कोर्ट के कानून को नहीं माना जाता है। यदि Jammu Kashmir की कोई लड़की भारत के किसी अन्य राज्य के लड़के से शादी कर लेती है तो उस लड़की की नागरिकता खत्म हो जाती है। और यदि Jammu Kashmir की लड़की किसी पाकिस्तान के किसी लड़के को शादी कर लेती है तो उस लड़की को Jammu Kashmir के नागरिकता मिल जाता है। धरा 370 की वजह से कश्मीर में सी ए जी आर टी भी लागू नहीं है। अगर हम सीधे तौर पर बात करें तो भारत का कोई भी कानून Jammu Kashmir में लागू नहीं है। कश्मीर में हिंदू और सिख को 17% आरक्षण भी नहीं मिलता है। कश्मीर में महिलाओं पर शरिया कानून लागू है। धरा 370 के अनुसार कश्मीर में बाहर के लोग जमीन नहीं खरीद सकते हैं, और जबकि कश्मीर का कोई भी नागरिक भारत के किसी भी अन्य राज्य की जमीन को खरीद सकता है। Jammu Kashmir का अपना अलग संविधान है। धरा 370 के अनुसार राष्ट्रपति के पास राज्य के संविधान को बर्खास्त करने का अधिकार नहीं है और ना ही Jammu Kashmir में राष्ट्रपति शासन को लागू किया जा सकता है।